हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज हम करने जा रहे हैं 2.2 एक्सरसाइज के इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल। तो देखिए, तब तक सभी बच्चे जल्दी से जल्दी लाइक सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है समझ में न आने वाली तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए और बताइए। देखिए क्या दिया हुआ है। फर्स्ट जो एग्जाम्पल है, आपको क्या करना है कि do the following congruence possess a solution. आपको ये कॉन्ग्रुएंस दी हुई है प्रॉपर्टी, ठीक है, आपको बताना है कि ये कॉन्ग्रुएंस है प्रॉपर्टी या नहीं है, ठीक है। कैसे बताएंगे? तो आपको 84x कॉन्ग्रुएंट दिया हुआ है, Linear congruence है। इस तरीके की अगर फॉर्म दे दी जाए तो आपको देखने से ही पता चल जाएगा कि ये जो है वो क्या है, Linear congruence है। आपको क्या दिया हुआ है, 84x congruence 16 मोड 35 दिया हुआ है। कैसे करेंगे अब इसको, ठीक है। अब देखिए, हमें पता है कि हमें ये बात पता है कि हमारे पास कॉन्ग्रुएंस की क्या वैल्यू होती है, A x congruence B mod M, ठीक है, ये होती है। ये हमारा Linear congruence का सॉल्यूशन होता है। यदि कब, इफ यदि d इज इक्वल टू में मेरे पास क्या गिवन होता है, ए एम का जो जीसीडी है वो मेरे पास क्या गिवन है, डी गिवन है, ठीक है। ये बात हमें पता है कि ए एक्स कॉन्ग्रुएंस होता है बी मोड एम के, तो वो कब होता है, ये बात आपको मैंने फर्स्ट स्टार्टिंग में ही बताई थी। जब पहला, जब हमने इसको स्टार्ट किया था Linear congruence को, तभी आया था कि अगर आपको ए एक्स बी इस तरीके से दे रखा है, वो Linear congruence कब होगा, जब या तो वो उस ए जो है वो कभी भी इनकॉन्ग्रुएंट हो जीरो मोड एम के। सेकंड क्या होगा कि उसका जो जीसीडी है वो किसके बराबर, कुछ ना कुछ उसकी वैल्यू आनी चाहिए जीसीडी की, डी कुछ भी हो, ठीक है, वन नहीं हो, जीसीडी की वैल्यू कुछ ना कुछ आनी चाहिए। तो देखिए अब हमें क्या गिवन है, ये कॉन्ग्रुएंस का केस है। और अगर मान लो आपको वहां से ना पता चले तो देखो यहाँ पर जो मैंने ये करवाया नहीं था, इन चीजों से भी आपको पता चल जाएगा कि ये कॉन्ग्रुएंस की प्रॉपर्टी को होल्ड करता है या नहीं करता, इनसे भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखिए आपको हमें ए बराबर कितना गिवन है, 84। अगर मैं इसको इससे कंपेयर करूं, ए बराबर मुझे 84 है और बी बराबर मुझे कितना दिया हुआ है 16 और एम बराबर मुझे कितना दिया हुआ है 35। और अगर मैं जीसीडी की बात करूं तो इन दोनों का जो जीसीडी है 84 और 35 का, वो मुझे क्या मिल जाएगा, 7 मिल जाएगा। क्योंकि इन दोनों का अगर मैं वो निकालती हूँ एचसीएफ तो मुझे 84 और इसका जीसीडी जो है वो क्या मिलेगा, 35 करके वन से गया या टू से गया, टू फाइव जा टेन, टू से थ्री जा सिक्स और वन सेवन, टू से गया ये।
ये हो गया, ये गया सेवन, सेवन आया ना जीसीडी, मतलब मुझे एचसीएफ निकालना है। अब सेवन आया डी मुझे। अब देखिए ये बात ध्यान रखना कि अगर ये सेवन जीसीडी आया है, जीसीडी मेरा क्या कहता है, जीसीडी जो होता है वो मेरा क्या कहता है कि इस जो जीसीडी आया है इसको सेवन, देखो कैसे बताती हूँ, एटी फोर है मान लो मेरे पास और ये थर्टी फाइव है, ये जो जीसीडी आया है, ये जो सेवन जीसीडी आया ना वो इसको भी डिवाइड करेगा और इसको भी डिवाइड करेगा, ठीक है, होना चाहिए, यही तो होती है ना जीसीडी के लिए प्रॉपर्टी। लेकिन यहाँ पर ये एट्टी फोर को डिवाइड नहीं कर रहा, थर्टी फाइव को डिवाइड कर रहा है। देखो कैसे कि आप क्या लिख सकते हो कि seven does not divides, does not divide, D जो है वो does not divide A and B. देखो ना तो वो ए को डिवाइड कर रहा और ना ही वो बी को डिवाइड कर रहा। तो अगर वो ए और बी दोनों को डिवाइड नहीं करता तो मैं क्या लिखूंगी कि आप यहाँ लिखोगे eighty four x congruence sixteen mod thirty five जो है does not possess solution, does not possess a solution, ठीक है, वो जो है वो इसका सॉल्यूशन नहीं रखता। मेरी बात क्लियर हुई? वो जो है वो बी को तो जरूर डिवाइड करना चाहिए, डी जो है वो किसको डिवाइड करना चाहिए, बी को डिवाइड करना ही चाहिए, लेकिन यहाँ अगर वो डिवाइड नहीं कर रहा है तो it means जो है वो उसका सॉल्यूशन नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ, जैसे सेकंड पार्ट है इसका, फर्स्ट का सेकंड पार्ट, उसने क्या कहा है कि वन थर्टी फाइव एक्स अगर सिक्स और यहाँ है मोड टेन, ठीक है, मोड टेन, आपको पता है कि डी निकालना है, डी जो है वो ए एम का जीसीडी है, ठीक है, ए एम का क्या है ये जीसीडी है। कॉन्ग्रुएंस की प्रॉपर्टी जो है वो मेरी क्या है यहाँ पर बी मोड एम होती है, इसमें ए एम का जो जीसीडी है वो डी है, ये जो डी है वो ए को भी डिवाइड करेगा और ये एम को भी डिवाइड करेगा, साथ ही साथ किसको डिवाइड करना चाहिए, बी को भी डिवाइड करना चाहिए, तभी कॉन्ग्रुएंस होगा, अदरवाइज नहीं होगा, का सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो अब देख लीजिए मेरे पास ए क्या है, ए है वन थर्टी फाइव, मेरे पास बी क्या है सिक्स और एम क्या है मेरे पास टेन है। ए एम का जीसीडी, ए और एम, ए एम क्या है मेरे पास वन थ्री फाइव और टेन है, इन दोनों का जो जीसीडी है वो मेरे पास क्या हो जाएगा फाइव हो गया। अगर मैं निकालूंगी तो इन दोनों का जीसीडी क्या है मेरे पास फाइव है। अब फाइव देख लीजिए कि ये जो डी आया है आपका फाइव, ये आपका फाइव वन थर्टी फाइव मतलब ए को डिवाइड कर रहा है, फाइव टेन को भी डिवाइड कर रहा है मतलब एम को भी, क्या ये डी को बी को डिवाइड कर रहा है सिक्स, ये सिक्स है बी, इसको डिवाइड नहीं कर रहा, तो मैं क्या लिखूंगी, इसको डिवाइड नहीं करता, तो हम क्या लिखेंगे कि one thirty five x Six mod ten does not mod ten does not possess any solution, does not possess solution. ठीक है, इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है वो मुझे करना है। ठीक है, इसका जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें क्या दिया हुआ है, इसी तरीके से क्वेश्चन को करेंगे हम। ठीक है, वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं linear congruence को करने के, एक तरीका जो मैंने अभी समझा दिया आपको। ठीक है, सोल्व द फ्लोविंग congruence. अब आया मेरे पास सोल्व द फ्लोविंग congruence. पता है बहुत सारे तरीके कैसे है, जिसमें कई बार ऐसा होता है कि ए लार्ज होता है, कई बार एम लार्ज होता है, कई बार दोनों ही लार्ज नहीं होते हैं, तो इन सब के लिए अलग अलग केसेस होते हैं। ठीक है, तो मैंने ये केस समझा दिया आपको। अब आप दूसरा पीछे से जैसे कि ये दिए हुए हैं आपको, इनके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ है congruence three x plus two zero mod seven, आपको ये दिया हुआ है। हमें चीज वही है सेम, सिर्फ स्टेटमेंट में आपको चेंज कर दिया कि आपको जीरो मोड सेवन दे दिया, पोजेस congruence. आपको वही बताना है क्या ये congruence का सॉल्यूशन को पोजेस करता है या नहीं करता, सिर्फ हमें यही चीज बतानी है। तो हम कैसे बताएंगे, सबसे पहले आपको पता है प्लस टू यहाँ है तो ये उधर जा सकता है, तो ये क्या हो सकता है, माइनस का टू हो सकता है। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ थ्री एक्स, ये congruence माइनस का टू मोड सेवन, इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ। अब देखो मेरी स्टेटमेंट वही बन गई, यहाँ ए क्या हो गया थ्री हो गया, और बी क्या हो गया मेरे पास माइनस का टू हो गया, और एम क्या हो गया मेरे पास सेवन हो गया। ठीक है, अगर मैं इन दोनों का जीसीडी निकालूं, ए और एम का जीसीडी, ए क्या है मेरे पास थ्री और सेवन, इनका जीसीडी क्या है मेरे पास वन, तो इट मीन्स मेरे पास डी क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए इसका मतलब क्या है, अगर डी मेरे पास वन आ गया तो यहाँ पर डी वन तो आपको पता है थ्री को भी डिवाइड करेगा, सेवन को भी करेगा और माइनस टू को भी डिवाइड करेगा, मतलब ये जो है वो एक सॉल्यूशन रखता है। इसका जो सॉल्यूशन होगा, अगर डी वन आया तो इसका सॉल्यूशन जो है वो क्या होगा, ओनली और ओनली वन सॉल्यूशन होगा। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ कि यहाँ क्या लिखेंगे, सॉल्यूशन जो है, सॉल्यूशन ऑफ congruence तो होगा, सॉल्यूशन ऑफ congruence एग्जिस्ट करेगा, एग्जिस्ट एंड यूनिक होगा, वो क्या होगा यूनिक होगा, मतलब सिर्फ एक के लिए सॉल्यूशन होगा। डी आपको पता है कि क्या हो गया वन हो गया, और आपके पास बी क्या है मेरे पास माइनस का टू है, बी क्या है मेरे पास माइनस का टू है। तो देखिए इसके अंदर मुझे यूनिकनेस लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या इसके अंदर चेंज करना है और क्या नहीं करना। इस तरीके के क्वेश्चन में जिसमें हमें find the value of the x निकालनी हो, ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन में मुझे एक चीज तो माइंड में रखनी ही पड़ेगी। क्या रखनी है वो देखिए, इस तरीके के क्वेश्चन में भी मतलब मान लीजिए मेरे पास थ्री एक्स है, मुझे यहाँ थ्री लाना है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन में मुझे क्या दिमाग में रखना है, पहली बात तो आपको ये रखनी है कि आपके पास ये है थ्री एक्स माइनस में टू, ठीक है। पहली बात तो आपको जो रखनी है वो है, एक सेकेंड, वो ये है कि आपको लेफ्ट हैंड साइड मतलब इस साइड जीरो लेके आना है। सबसे पहले तो आपको ये लिखना है कि जीरो लिख दिया आपने यहाँ, आंख बंद करके मान लीजिए लेफ्ट हैंड साइड हमने जीरो रख दिया, ठीक है। अब जीरो रखने के बाद क्या करना है कि यहाँ पर मुझे यहाँ मोड सेवन लिख दिया, ये बात कम कंफर्म कर लेना, यहाँ आपको जीरो लानी है लेफ्ट हैंड साइड में। अब यहाँ क्या लेके आना है, यहाँ मुझे क्या लेके आना है, यहाँ पर मुझे एक ऐसी स्टेटमेंट लेके आनी है जो सेवन से तो कंप्लीटली डिवाइड करती हो, ठीक है। सेवन से देखो, मैं एक बात यहाँ समझ लीजिए, माइनस टू मोड सेवन, जो सेवन से तो ये फर्स्ट मान लीजिए, सेकंड जो आएगी सेकंड है, जो सेवन से तो कंप्लीटली डिवाइड करती है और रिमाइंडर जीरो देती हो, ठीक है, इसीलिए यहाँ जीरो आया है, ठीक है। अब यहाँ पर सेवन की टेबल में फोर्टीन आता है, ट्वेंटी वन भी आता है और ये सारे आते हैं, मतलब ऐसे उन्हें चलते हैं। तो मैं यहाँ पर फोर्टीन भी रख सकती हूँ, ट्वेंटी वन भी रख सकती हूँ, लेकिन मैं फोर्टीन ही रखूंगी। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर मैं यहाँ पर फोर्टीन रखती हूँ, यहाँ रफली कर रही हूँ, अगर मैं फोर्टीन रखती हूँ ना, जो कि सेवन से कंप्लीटली डिवाइड है और रिमाइंडर मुझे जीरो दे रहा है, और अगर इसमें से मैं घटाऊं, अगर इस स्टेटमेंट में से मैं इसको घटाऊं, फोर्टीन में से अगर मैं टू घटाऊं, ठीक है, या ऐड करूं, लेकिन यहाँ तो घटेगा क्योंकि ये ऑलरेडी माइनस का है, तो फोर्टीन में से टू गया ट्वेल्व, जो थ्री से कंप्लीटली डिवाइड है, समझ आ गया, ताकि मैं थ्री नीचे चला जाएगा, फिर मेरे पास क्या बच जाएगा, एक्स। मेरी बात समझ गए या नहीं? अगर मैं इसकी जगह ट्वेंटी वन लेती तो ट्वेंटी वन में से अगर मैं टू घटाती हूँ तो देखिए मेरे पास कितना आता है, ट्वेंटी वन में से अगर मैं टू घटाती हूँ तो नाइन, नाइनटीन आता है, नाइनटीन थ्री से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, तो मेरे पास एक्स तो बचेगा नहीं ना, थ्री फिर कुछ ना कुछ तो पॉइंटों में रह जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो मुझे यहाँ पर एक ऐसा नंबर चूज करना है जो एम से कंप्लीटली डिवाइड हो और जिसमें से मैं ये घटाऊं वो थ्री से पूरा डिवाइड हो। हर क्वेश्चनों में आपको ये चीज जो है कंसेप्ट है for the value of the x आपको मान के चलनी है, क्लियर है। तो मैंने यहाँ पर फोर्टीन लिया, फोर्टीन लेने से मेरा क्या फायदा हुआ कि जो इक्वेशन मेरी है फर्स्ट और सेकंड को अगर मैं सोल्व करूं, देखिए मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन क्या है, थ्री एक्स कॉन्ग्रुएंट है माइनस का टू और मोड सेवन था, ठीक है। और सेकंड जो इक्वेशन है मेरे पास यहाँ पर जीरो कॉन्ग्रुएंट यहाँ फोर्टीन मोड सेवन, अगर मैं इन दोनों को ऐड करती हूँ तो देखिए यहाँ थ्री एक्स हो गया, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट, ये कितना हो गया ट्वेल्व, ये हो गया मोड सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर x बच जाएगा और थ्री नीचे आ जाएगा, तो ये थ्री से इसको कंप्लीटली क्या करेगा, डिवाइड करेगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, x congruent four mod seven आ गया। क्या आ गया मेरे पास, फोर मोड सेवन। तो यही इसका सॉल्यूशन बनेगा। जो सॉल्यूशन है फॉर द एक्स की वैल्यू के लिए वो मेरे पास क्या आ जाएगा, इस तरीके से आएगा। क्लियर है, हैव डन। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको करेंगे तो और भी अच्छे से क्लियर समझ आ जाएगा। आपको क्वेश्चन दिया हुआ है थर्टीन एक्स कॉन्ग्रुएंट आपको दिया हुआ है टेन मोड ट्वेंटी एट दिया हुआ है। इसको सोल्व करना है, कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें पता है कि ए इज इक्वल टू में थर्टीन है, बी इज इक्वल टू में टेन है और एम इज इक्वल टू में आपके पास क्या है, ट्वेंटी एट है। अगर मैं ए एम के जीसीडी की बात करूं, अगर ए एम का जीसीडी थर्टीन और ट्वेंटी एट का, तो वो मेरे पास क्या है, वन आ रहा है। क्या आ रहा है मेरे पास, वन। इट मीन्स डी जो है वो मेरे पास क्या आ रहा है, वन आ रहा है। जीसीडी को मैं डी भी लिख सकती हूँ, ठीक है। ये डिवाइड करेगा, डी जो है डिवाइड्स बी, डी डिवाइड करेगा बी को, कि वन है तो वन तो बी को भी डिवाइड करेगा। अब मुझे अगर ये डी वन को डिवाइड, सॉरी डी अगर बी को डिवाइड करता है तो ये कॉन्ग्रुएंस एग्जिस्ट करेगा, कॉन्ग्रुएंस एग्जिस्ट करेगा एंड हैज यूनिक। अगर ये एग्जिस्ट करता है तो ये क्या रखेगा, यूनिक सॉल्यूशन रखेगा, ठीक है। और वैसे भी अगर वन आ जाता है तो यूनिक सॉल्यूशन ही प्रॉपर्टी को होल्ड करता है, तो वन आ गया। अब मुझे पता है कि ये मेरे पास थर्टीन एक्स है, कॉन्ग्रुएंट टेन है और मोड ट्वेंटी एट है। मुझे यहाँ पर पहले तो एक्स लाना है। सबसे पहले तो ये दिमाग में रखना है कि यहाँ जीरो लेना, लेफ्ट हैंड साइड तो मेरा जीरो आना चाहिए। अब ट्वेंटी एट की टेबल पढ़ना शुरू कर दो, ट्वेंटी एट की टेबल पढ़ना शुरू कर दो। ट्वेंटी एट टू जा, मैं यहाँ एक बार बना रही हूँ। क्यों ट्वेंटी एट की ही टेबल पढ़ रहे हैं, क्योंकि ट्वेंटी एट से वो कम्प्लीटली डिवाइड होना चाहिए, ट्वेंटी एट से वो कम्प्लीटली डिवाइड होना चाहिए। यहाँ पर जो नंबर हम लेंगे, यहाँ मोड ट्वेंटी एट है तो ट्वेंटी एट से कम्प्लीटली डिवाइड होना चाहिए। तो ट्वेंटी एट टू जा कितना होता है, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर फिफ्टी सिक्स, थ्री से अगर करें तीन अट्ठे चौबीस, तीन दूनी छः, सात आठ, ठीक है। पहले हम इनको ही सॉल्व करते हैं। अगर मैं फिफ्टी सिक्स लेती हूँ मान लीजिए, और फिफ्टी सिक्स में से अगर मैं टेन को घटाती हूँ तो मेरे पास कितना आया, छियालीस। क्या तेरह की पहाड़े में छियालीस आता है, तेरह चौके बावन, तेरह ये उनतालीस, तेरह चौके बावन नहीं आता, तो नहीं है ये पॉसिबल। अगर मैं यहाँ चौरासी लेती हूँ, चौरासी में से टेन घटाती हूँ, चौरासी में से मैंने टेन घटाया तो कितना है, आठ में से एक गया नौ, तो क्या चौरानवे से ये पूरा भाग जा रहा है? नहीं जा रहा, नहीं लेंगे हम इसको। ऐसा करते रहेंगे। ऐसा कब तक करेंगे? जब हम ट्वेंटी एट को आठ से करते हैं, आठ आठ चौसठ छः, आठ दूनी सोलह और छः, हमारे पास क्या हो जाएगा? सोलह और छः बाईस, तो मेरे पास दो सौ चौबीस आया। अब दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस है, चाहे प्लस दस कर दो भाई, ऐड भी कर सकते हो आप, इसको घटा भी सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अगर मान लीजिए दो सौ चौबीस में अगर आपने दस ऐड किया तो मेरे पास दो सौ चौंतीस आया। क्या ये तेरह से भाग करता है? तेरह एकम तेरह जीरो, हाँ बिल्कुल कंप्लीटली भाग कर रहा है। तो ये हमें इस तरीके से लेना है, टू टू मेरे पास क्या आया फोर। अब मैं अगर इन दोनों को ऐड करूँ फर्स्ट और सेकंड को, मैं इसको घटा भी सकती हूँ, अगर आपका घटाने से क्वेश्चन सोल्व होता है तो घटा भी सकते हो, लेकिन यहाँ माइनस नहीं आना चाहिए, बस ये ध्यान रखना, ये वाला पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। तो इस मेरे ख्याल से ऐड ही करना ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि अगर आप माइनस करते हो तो ये नेगेटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव होते ही तो नेगेटिव का साइन आएगा। तो मेरे पास क्या हो गया, thirteen x is equal to में मेरे पास आया टू थ्री फोर, ये आया मोड ट्वेंटी एट, ठीक है। अगर मैं एक्स को यहीं रहने दूँ तो टू थ्री फोर अपॉन में थर्टीन, ये कितना हो जाएगा मोड ट्वेंटी एट। अगर मैं इसको इससे डिवाइड करती हूँ तो एक्स मेरे पास कॉन्ग्रुएंट ये हो जाएगा एटीन मोड ट्वेंटी एट। यही सॉल्यूशन तो मुझे निकालना था, यही मेरा सॉल्यूशन जो है निकल चुका है, ठीक है। इसी का अगर थर्ड पार्ट की बात की जाए तो थर्ड पार्ट और करवा देती हूँ ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए, जो अगर थोड़ा सा बचा भी है तो। आपको क्या दिया हुआ है थ्री फोर्टी टू, आपको दिया हुआ है x congruence m mod thirteen given है बेटे। अब हमें पता है ये चीज मुझे गिवन है, यहाँ देखिए कितना लार्ज आ गया, कितना ज्यादा बड़ा आ गया, तो मुझे भी बहुत ज्यादा बड़ा सोचना पड़ेगा तभी मेरा क्वेश्चन सोल्व होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो देखिए ए की जगह पर ये हो गया, बी की जगह पर फाइव हो गया और एम की जगह पर थर्टीन हो गया। इन दोनों का जीसीडी, ए और एम का जीसीडी, मतलब मेरे पास थ्री फोर्टी टू और थर्टीन का जो जीसीडी है वो क्या आ जाएगा वन, क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, तो मेरे पास इन दोनों का जीसीडी क्या है वन, तो इट मीन्स डी क्या है मेरे पास वन और बी मेरे पास क्या है फाइव, तो डी डिवाइड करेगा बी को, इट मीन्स अगर ये डिवाइड करता है तो it has a solution, it has solution, ठीक है, ये सॉल्यूशन रखेगा, सॉल्यूशन रखेगा। अगर ये सॉल्यूशन रखता है, एक बात और बता देती हूँ इस चीज में कि ये जो सॉल्यूशन होगा ये जो सॉल्यूशन होगा वो इनकॉन्ग्रुएंस का होगा। It has solution of incongruence. ऐसा क्यों? इनकॉन्ग्रुएंट का सॉल्यूशन होगा। ऐसा इसलिए है बेटा क्योंकि इनकॉन्ग्रुएंट का सॉल्यूशन ये इसलिए है क्योंकि यहाँ पर ए की वैल्यू ग्रेटर है किससे, एम से। कॉन्ग्रुएंस का सॉल्यूशन कब होता है? जब ए की वैल्यू लेस होती है एम से, तब हमारा जो सॉल्यूशन होता है वो कॉन्ग्रुएंस का होता है। लेकिन अगर ए की वैल्यू बड़ी आ जाती है एम से तो हमारा जो सॉल्यूशन बनेगा वो इनकॉन्ग्रुएंस का बनेगा। ये बात हमें याद रखनी है, ठीक है। इनकॉन्ग्रुएंस का सॉल्यूशन है तो ये जो सॉल्यूशन है वो हमेशा यूनिक ही रहेगा। दोनों के केस में कौन सा सॉल्यूशन रहेगा? यूनिक, ठीक है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे, 342 मेरे पास आया हुआ है, तो अब मेरे पास ए जो है, ए तो मेरे पास क्या है, 342 है, जो कि बहुत लार्ज है, इज लार्ज, ठीक है। अगर मैं इसको 342 को डिवाइड्स करती हूँ बाय एम से, डिवाइडेड बाय एम, ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगा, तो मुझे मिलेगा, अगर मैं इसको डिवाइड करती हूँ एम से, एम कितना है मेरे पास, 13, 13 से अगर इसको डिवाइड करती हूँ तो 342 को अगर मैंने 13 से डिवाइड किया, करके देख लेते हैं, 342 को अगर मैं 13 से डिवाइड करती हूँ तो 13 एकम तेरह दूनी छब्बीस, चौदह आठ, चौदह में छः गए आठ ही होता है ना, और फिर ये 2, ठीक है, तो तेरह जो तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिक अठहत्तर, तेरह छिक अठहत्तर, चार, ये बच रहा है मेरे पास। इसका मतलब क्या है, मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, डिवाइड वाले मेथड में क्या होता है, 13 की गुणा इससे और रिमाइंडर को ऐड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा 342 इज इक्वल टू में 13 मल्टीप्लाई 26 प्लस 4, ठीक है। अब देखो 342 है, इसको अगर माइनस फोर कर दूं तो 13 इंटू में 26, क्योंकि मुझे अब कॉन्ग्रुएंट की प्रॉपर्टी बनानी पड़ेगी ना, तभी तो मेरे पास क्वेश्चन सॉल्व होगा, अदरवाइज तो होगा नहीं, ठीक है। अब मेरे पास ये आया, अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर बी आता है, ये क्या आता है, बी आता है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ थ्री फोर टू कॉन्ग्रुएंस फोर, ये क्या हो जाएगा मोड मेरे पास क्या है, 13 है, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया, इस स्टेटमेंट को मैंने इस तरीके से लिख दिया, भाई बी ये आ गया मेरे पास, ये केस बन गया मेरे पास बी का, क्लियर है। लेकिन मेरी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, फर्स्ट स्टेटमेंट मेरी क्या कहती है कि मेरे पास 342 एक्स कॉन्ग्रुएंट 5 मोड 13 है, ठीक है, यहाँ एक्स है तो मैं इन दो इसकी मल्टीप्लाई भी बाय एक्स कर दूं तो यहाँ हो जाएगा three four two x congruent four x, क्योंकि अगर एक्स से यहाँ मल्टीप्लाई तो यहाँ भी हो जाएगा, ये हो जाएगा मोड थर्टीन। बात क्लियर हुई। अगर ये फर्स्ट मान लूं, ये सेकंड मान लूं, अगर मैं इन दोनों को सोल्व करूं, अगर मैं इन दोनों को सोल्व करती तो ये वाली स्टेटमेंट तो कैंसिल हो जाएगी, three four two x congruent five mod thirteen, three four two x congruent four mod thirteen, साथ में एक्स है, घटाने पर करें तो ये कैंसिल हो गया, यहाँ क्या बच गया माइनस का फोर एक्स प्लस का फाइव, ये बचा मोड थर्टीन, माइनस का फोर एक्स उधर चला जाएगा तो four x congruent five mod thirteen. ठीक है, ये वाली स्टेटमेंट मेरे पास आ गई। अब देखो वही वाली आ गई ना, अब छोटा आ गया ना फोर, वो ये ये सिर्फ प्रोसीजर मुझे क्यों करना पड़ा पता चला कि मेरा जो ए था वो ए जो था वो थ्री फोर्टी टू था, जो कि बड़ा था किससे, एम से। अब जो ए, नया न्यू जो ए मिला है, न्यू ए, वो क्या है फोर है, जो कि छोटा है किससे, एम से। यही मुझे मिलना था। उसके बाद का सेम प्रोसीजर है, कैसे लेफ्ट हैंड साइड हम क्या करेंगे, जीरो को जनरेट करेंगे। <coughs> अब मैंने जीरो ले लिया, अब मुझे थर्टीन की टेबल में जो आता है तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीय उनतालीस, तेरह एकम तेरह, तेरह चौके बावन, तेरह चौके तेरह तीय उनतालीस। ठीक है, अब मैं यहाँ पर क्या लूं, अगर मैं मान लीजिए तेरह ले लेती हूँ, तेरह अगर मैंने लिया, तेरह और पांच कितना होता है, तेरह और पांच अठारह, क्या वो चार के टेबल में आता है, नहीं। अगर मैं छब्बीस ले लेती हूँ, छब्बीस और छब्बीस में से पांच को ऐड करती हूँ तो मेरे पास इकतीस नहीं हुआ। अगर मैं उनतालीस ले लेती हूँ, उनतालीस ले लेती हूँ, एक सेकेंड, ये तो डायरेक्ट भी निकल सकता था, एक सेकेंड एक सेकेंड, नहीं निकल सकता, करना ही पड़ेगा ये प्रोसीजर। अगर मैं उनतालीस लेती हूँ और उसमें पांच ऐड करती हूँ, नौ और तीन बारह, तेरह चौदह चौका लगे चौवालीस, तो चौवालीस तो फोर से डिवाइड भी हो रहा है, तो मैंने क्या लिया उनतालीस, ये हो गया मोड थर्टीन। ठीक है, अब मैं इन दोनों को क्या करती हूँ, ऐड करती हूँ, तो four x adding both, adding both, तो ये हो गया फोर एक्स, ये कितना हो जाएगा मेरे पास नौ और तीन बारह, तेरह चौदह चौवालीस, ये हो गया मोड थर्टीन, तो एक्स की वैल्यू कॉन्ग्रुएंट इलेवन, ये हो जाएगा मोड थर्टीन, तो एक्स जो है वो मेरा congruent eleven mod thirteen solution बन चुका है। ठीक है, देखिए पहले वाले क्वेश्चन में मुझे ये ऊपर वाला प्रोसीजर नहीं करना पड़ा, क्यों, क्योंकि उसके अंदर ए की वैल्यू लेस देन एम थी, यहाँ पर ए की वैल्यू जो है वो ग्रेटर एम थी, तो मुझे क्या करना पड़ा, ये सारा काम सारा खेल ए की वैल्यू लेस देन एम लाना पड़ा, इसलिए करना था। ठीक है, तो आज हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में जो इससे बचे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हम करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारी वीडियो जो है वो उठ सके। Bye bye.